दिमाग और पेट से है डार्क चॉकलेट का स्ट्रॉन्ग कनेक्शन, गिनते रह जाएंगे इसके फ़ायदे। डार्क चॉकलेट दिल दिमाग ही नहीं ओवरऑल हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद मानी जाती है। इसमें कोकोआ नाम का पदार्थ मिलाया जाता है जो दिमाग को बहुत जल्दी एक्टिव कर देता है। इसका स्वाद हल्का कसैला और मीठा होता है। डार्क चॉकलेट को लेकर हुए कई अध्ययनों में पता चलता है कि अगर इसका सही और सीमित मात्रा में सेवन किया जाए तो इसके कई फ़ायदे हो सकते हैं। Hello friends, welcome back to unique Tadka. आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ डार्क चॉकलेट खाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, क्या-क्या नुकसान होते हैं, हमें इसे कितनी मात्रा में खाना चाहिए और कब खाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा फॉलो करें जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos. Dark chocolate heart और ब्रेन के लिए रामबाण है। यह शरीर में सेरोटोनिन और इंडोरफिन्स हार्मोन को बढ़ाकर बॉडी को रिलैक्स पहुंचाती है। इसे खाने से इंसान खुशमिजाज बनता है। इसे खाने से स्ट्रेस और एंग्जाइटी से छुटकारा मिल जाता है। डार्क चॉकलेट में कई एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं जो शरीर में फ्री रेडिकल्स नहीं बनने देते हैं, जिससे उम्र का असर भी नहीं पड़ता है। फ्रेंड्स, चलिए आइए जान लेते हैं डार्क चॉकलेट खाने के छः बड़े फ़ायदों के बारे में। नंबर वन, दिल की बीमारियां रहती हैं दूर। डार्क चॉकलेट दिल की सेहत के लिए बेहद फ़ायदेमंद माना जाता है। इसे खाने से दिल से जुड़ी बीमारियां दूर ही रहती हैं। इससे heart disease, cardiac arrest, heart failure और स्ट्रोक जैसी खतरनाक समस्याओं का जोखिम कम हो सकता है। नंबर टू, ब्लड प्रेशर करे कंट्रोल। एक रिसर्च के अनुसार डार्क चॉकलेट के फ़ायदे बताए। उनका कहना है कि डार्क चॉकलेट में फ्लेवोनाइड्स पाए जाते हैं जो ब्लड प्रेशर को मैनेज करने में मदद करते हैं और दिल की बीमारियों का रिस्क कम होता है। नंबर थ्री, कोलेस्ट्रॉल कम करे। हार्वर्ड हेल्थ के अध्ययन में पाया गया उस तरह की चॉकलेट कोलेस्ट्रॉल कम करने में मददगार होती हैं। स्टडी के अनुसार 28 दिनों तक 30 ग्राम चॉकलेट खाने को दिया गया। जिन लोगों की चॉकलेट में लाइकोपिन था उसमें बैड कोलेस्ट्रॉल लेवल कंट्रोल देखा गया। ट्राइग्लाइसराइड में भी कमी देखने को मिली। नंबर फोर, ब्रेन हेल्थ को मजबूत बनाए। डार्क चॉकलेट से शरीर में सेरोटोनिन, इंडोरफिन्स हार्मोन बढ़ जाते हैं। इन्हें फील गुड हार्मोन भी कहते हैं। इन हार्मोन से बॉडी को रिलैक्स मिलता है और मन अंदर से खुश होता है। मतलब इंसान खुशमिजाज रह सकता है। इससे तनाव और डिप्रेशन भी दूर भागता है। नंबर फाइव, वज़न कंट्रोल करे। डार्क चॉकलेट वज़न कम करने में भी हेल्प करता है। इसे खाने के बाद भूख कम लगती है। इससे ओवर ईटिंग से बच जाते हैं।
और वज़न कंट्रोल करने में मदद मिलती है, इसलिए वेट लॉस जर्नी में यह अच्छा माना जाता है। नंबर सिक्स, मेटाबॉलिज्म बूस्ट करे। डार्क चॉकलेट में मोनो अनसेचुरेटेड फैटी एसिड पाया जाता है जो मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करने का काम करता है। इससे कैलोरी बर्न करने में मदद मिलती है और शरीर कई अनचाही बीमारियों से बच सकता है। एक दिन में कितना डार्क चॉकलेट खाना चाहिए? तो लगभग एक से दो औंस या फिर तीस से साठ ग्राम आप डार्क चॉकलेट ले सकते हैं। इससे ज़्यादा खाने से आप बहुत ज़्यादा कैलोरी ले रहे होंगे। बात कर लेते हैं डार्क चॉकलेट में कौन सा विटामिन पाया जाता है। डार्क चॉकलेट जिसमें कम से कम सत्तर परसेंट कोको होता है, उसमें बहुत सारे ज़रूरी पोषक तत्व होते हैं। इसमें आयरन, मैग्नीशियम, कॉपर और मैंगनीज भरपूर मात्रा में होता है। इसमें कैल्शियम, पोटेशियम और जिंक के साथ साथ vitamin A, vitamin B, vitamin E और विटामिन के भी होते हैं। अब बात कर लेते हैं चॉकलेट खाने का सबसे अच्छा समय कौन सा है। चॉकलेट खाने का सबसे अच्छा समय दिन के दौरान होता है। इसे खाली पेट या देर शाम को नहीं खाना चाहिए क्योंकि इसमें कैफीन होता है। चॉकलेट खेल के दौरान उन गतिविधियों से पहले भी सही है जिसमें संयम और एकाग्रता की आवश्यकता होती है। अब बात कर लेते हैं रात में डार्क चॉकलेट खाने से क्या फ़ायदा होता है। नींद के लिए चॉकलेट खाने से सेरोटोनिन, एंडोर्फिन जैसे फील गुड हार्मोन का स्राव बढ़ जाता है, जिससे आपका मूड बेहतर हो सकता है। इससे आपको रात में आराम मिलता है। और डार्क चॉकलेट में फाइबर प्रचुर मात्रा में होता है जो आपको लंबे समय तक भरा हुआ महसूस कराने में मदद करता है, जिससे वज़न घटाने के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है। अब बात कर लेते हैं पुरुषों को डार्क चॉकलेट क्यों खाना चाहिए। इसके सेवन से इम्यूनिटी बूस्ट होती है। रोज़ाना डार्क चॉकलेट खाने से सर्दी खांसी की समस्या से बचाव होता है। इसमें पाए जाने वाले विटामिन सी, फैटी एसिड शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद कर सकते हैं। बात कर लेते हैं डार्क चॉकलेट खाने के कुछ साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान के बारे में। अगर आप डार्क चॉकलेट अधिक मात्रा में खाते हैं तो इसके आपको चार नुकसान देखने को मिल सकते हैं। अनिद्रा और ब्लड प्रेशर को बढ़ाने का काम करता है। अगर आप अत्यधिक मात्रा में डार्क चॉकलेट का सेवन करते हैं तो किडनी स्टोन की प्रॉब्लम हो सकती है, माइग्रेन का खतरा हो सकता है, ब्लड शुगर लेवल आपका बढ़ सकता है। तो फ्रेंड्स, इसके एक सही मात्रा में ही उपयोग करें जिससे कि आपके लिए ये फ़ायदेमंद हो सके। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos and bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thanks for full watch and bye bye and take care all of you.